नमस्कार दोस्तों, CEC के इस लाइव डिजिटल लेक्चर में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मित्रों, हमारी विशेष श्रृंखला Hindi कथा साहित्य में महिला कथाकारों का योगदान, इस श्रृंखला के तहत आज हम चर्चा करेंगे Krishna Sobti पर। और इस सेक्शन के लिए एक बार फिर से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं doctor Ruchira Dhingra. Doctor Ruchira Dhingra associate professor हैं शिवाजी कॉलेज के Hindi विभाग में। तो आइए इनका स्वागत करते हैं और Krishna Sobti इन पर विशेष रूप से हम जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करते हैं Dr. Ruchira Dhingra से। डॉक्टर ढींगरा, आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार मित्रों, Hindi कथा साहित्य में महिलाओं के योगदान में Krishna Sobti का एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान हमें दिखाई देता है। उनके साहित्य में विभाजन की त्रासदी, प्रेम और उस समय जो जीवन मूल्य लगातार बदल रहे थे, उनका विस्तृत फलक हमें दृष्टिगत होता है। विभाजन से पूर्व पंजाब के गुजरात जिले, जो इस समय पाकिस्तान कहलाता है, उसमें 18 फरवरी 1925 को इनका जन्म हुआ था। इन्होंने क्रमशः लाहौर, शिमला और दिल्ली में अपनी शिक्षा ग्रहण की। कुछ समय नौकरी करने के उपरांत Krishna Sobti जी ने अपना सारा समय सृजनात्मक लेखन को समर्पित कर दिया। इन्होंने लगभग 16-17 साल की अल्प आयु में लिखना शुरू किया। साहित्य की विभिन्न विधाओं में इन्होंने अपनी लेखनी चलाई। इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं कहानियाँ दादी अम्मा, सिक्का बदल गया मेरी माँ कहाँ, कहानी संग्रह बादलों के घेरे, इसमें Krishna Sobti जी की 21 कहानियों का संकलन है। उपन्यासिका डार से बिछड़ी, उपन्यास मित्रों मरजानी, सूरजमुखी अंधेरे के दिलो दानिश, यारों के यार तीन पहाड़, जिंदगी नामा, मित्रों मरजानी और समय सरगम। यात्रा संस्मरण की दृष्टि से अगर हम देखें तो इन्होंने बुद्ध का कमंडल लद्दाख नामक रचना अपने पाठकों को दी है। चित्र आख्यायिका के रूप में इन्होंने जैनी मेहरबान सिंह की रचना की।
संस्मरणों में इन्होंने हम हशमत एक, हम हशमत दो और हम हशमत तीन की रचना की, जिसमें इन्होंने अपने आप को हशमत के रूप में प्रस्तुत किया है। इस संस्मरणात्मक पुस्तक में Krishna Sobti ने अपने समकालीन उन सभी लेखकों के बारे में व्यक्ति चित्र उपस्थित किए हैं जिनसे ये किसी ना किसी रूप में प्रभावित रहे हैं। इनकी मित्रों मजानी, ए लड़की और डा से बिछड़ी का नाट्य रूपांतरण भी सफलतापूर्वक मंचित हुआ है। इन्हें विभिन्न पुरस्कारों से सम्मानित किया गया, जिनमें साहित्य अकादमी अवार्ड, शिरोमणि पुरस्कार, Hindi अकादमी अवार्ड, साहित्य अकादमी फेलोशिप, कच्छा चूड़ामणि पुरस्कार और श्लाघा पुरस्कार 2000-2001 अपने आप में इनकी प्रसिद्धि के कारण हैं। समय सरगम के लिए व्यास सम्मान को सोबती जी ने आदरपूर्वक अस्वीकार कर दिया था, क्योंकि इनका मानना है कि यदि किसी रचना को आठ दस साल एक ख्याति प्राप्त करने में लग जाते हैं तो इसका सीधा सा अर्थ ये है कि वो रचना इस योग्य ही नहीं है कि उसे वो पुरस्कार मिले, अथवा जो पुरस्कार दे रहे हैं उनकी दृष्टि बहुत बाद में उस रचना पर पड़ी। उनकी स्वयं की उक्ति है, युवा पीढ़ी और अपेक्षाकृत पुरानी पीढ़ी की लेखकीय ऊर्जा और उनसे जुड़ी संभावनाओं को ध्यान में रखकर निर्णायक मंडल निर्णय लें। किसी भी अच्छी कृति को एक सम्मानीय पुरस्कार तक पहुंचने के लिए अगर आठ दस बरस लगें तो उसे अनदेखा करना ही साहित्य के स्वास्थ्य के लिए अच्छा होगा। कृष्णा जी की रचनाएं विभिन्न भारतीय भाषाओं में अनुदित हुई और इस तरह से इनका पाठक वर्ग इनकी सभी रचनाओं से लाभ उठा पाया। उनकी कुछ लंबी रचनाएं मित्रों मरजानी, ए लड़की, यारों के यार, तीन पहाड़ पहले उस समय की प्रतिष्ठित पत्र पत्रिकाओं में कहानी के रूप में छपी और कालांतर में उन्हें उपन्यास के रूप में प्रकाशित किया गया। मित्रों, यारों के यार तीन पहाड़ उनकी एक जिल्द में प्रकाशित रचना है, किंतु ये दो अलग-अलग रचनाएं हैं।
Krishna Sobti की कहानियों पर विभिन्न आलोचकों ने समय-समय पर अपना ऐतराज़ या विवाद उपस्थित किया है, क्योंकि इनकी रचनाओं में जितनी मांसलता हमें दिखाई देती है, उस तरह का साहित्य जिस समय कृष्णा जी लिख रही थीं, अन्य किसी भी लेखिका ने लिखने की हिम्मत नहीं दिखाई। बादलों के घेरे का प्रकाशन 1980 में हुआ। इस संकलन में उनकी 24 छोटी बड़ी रचनाएं हैं। विषय की दृष्टि से इन रचनाओं को हम प्रेम संबंधी, विभाजन से संबंधी और स्त्री की अपनी जो निजता है, उसकी जो पहचान है, उससे संबंधित रचनाओं में विभक्त कर सकते हैं। इस कहानी के कवर पेज पर कृष्णा जी ने स्पष्ट किया है कि इस, इन कहानियों में एक समय है जो बीत जाने के बाद भी हमारे जीवन में अपना एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है, अविस्मरणीय है और उससे हम कुछ ना कुछ सीखते ही हैं और अपने जीवन को आगे बढ़ाने के लिए उससे प्रेरित होते हैं। ये कहानियाँ पाठकों को संवेदनाओं के कई धरातलों पर छूती हैं, झकझोरती हैं और उनका हृदय करुणा से, संवेदना से भर उठता है। विजय मोहन सिंह जो एक प्रसिद्ध आलोचक हैं, उन्होंने इनकी रचनाओं के विषय में 20वीं शताब्दी का Hindi साहित्य में लिखा है। सोबती जी के कथा लेखन की विशेषता को समझने के लिए उनका बारीकी से अध्ययन करना ज़रूरत है, वरना उनकी कहानियों की रचनात्मक बुनावट इतनी सघन है कि प्राय आसानी से सरलीकृत निष्कर्ष निकाल लिए जाते हैं। अपने साहित्य के विषय में Krishna Sobti का मानना है कि वो ऐसे ही लिखने के लिए नहीं बैठ पाती। जब कोई घटना, वस्तु, विचार उन्हें आंदोलित करता है, तब वो उसे अपने अंदर आत्मसात करती हैं और तब किसी रचना का जन्म होता है। इस कृति के साथ उनका एक निजी आत्मिक संबंध बन जाता है। बादलों के घेरे कहानी संग्रह की कहानियों का रचना काल 1944 से 1960 तक की कालावधि है। इसमें दो पृष्ठों की छोटी कहानी नफीसा से लेकर 21 पृष्ठों की बादलों की घेरे कहानी सम्मिलित संकलित है।
नफीसा और लामा छोटी रचनाएं हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि नफीसा दो पृष्ठों की रचना है और लामा लगभग तीन पृष्ठों की रचना है। इन दोनों ही रचनाओं में उन्होंने बच्चियों के बच, या बच्चों के मनोभावों को अपने पाठकों के साथ साझा किया है। नफीसा वो छोटी बालिका है जो मृत्यु को निरंतर अपने पास आता देख रही है। उसे इस बात का आश्चर्य है कि उसके माता-पिता उसे अस्पताल में अकेला छोड़कर कहाँ चले गए। इसी तरह लामा उन बच्चों की मनोभूमि को हमारे सामने उद्घाटित करता है जो लामा की मृत्यु के बाद प्रसन्न होते हैं। उन्हें समझ में ही नहीं आता कि मृत्यु आखिर कहते किसे हैं। उन्हें लगता है कि लामा दोबारा से उनके साथ उठकर खेलेगा और उसी तरह का व्यवहार करेगा जैसा वो अब तक करता आया है। विषय वैविध्य को अपने आप में समेटे ये रचनाएं दिल की अतल गहराइयों को छू लेने की मानवीय संवेदनाओं को अपने आप में समेटे हुए हैं। राजनीति, सत्ता का द्वंद्व, दो पीढ़ियों के बीच आपस का अंतराल, व्यक्ति के अंतरंग और बहिरंग दोनों रूप, इसके साथ ही वो जिस परिवेश में रहता है वहाँ की चुनौतियाँ, परिस्थिति जन्य जो उसको संघर्ष झेलने पड़ते हैं, इन सब के चित्र पूरी सजीवता के साथ हमें Krishna Sobti की रचना संसार में देखने के लिए मिलते हैं। अपनी भाषा और एक विलक्षण जो सृजनात्मकता हमें इनमें दिखाई देती है, उसके कारण Krishna Sobti अपने समय के अग्रिम पंक्ति में खड़े लेखकों में अपना एक महत्वपूर्ण स्थान रखती हैं। Krishna Sobti की कहानियाँ शम्मो जान, बदली बरस गई, अभी उसी दिन तो तत्कालीन समाज का यथार्थ और सजीव रूप हमारे सामने उपस्थित करती हैं। आज़ादी शम्मोजान की कहानी में लोग आज़ादी की खुशियाँ मना रहे हैं, किंतु वैश्या शम्मो जानती है कि उसके लिए आज़ादी का कोई अर्थ नहीं है। उसकी स्थिति जैसी आज़ादी से पहले थी वैसी ही आज़ादी के बाद होगी, उसमें कोई भी परिवर्तन दिखाई नहीं देगा। वह शम्मू ने एक बार अटकी नज़र से आज़ादी के चिरागों को देखा।
हवा में खड़खड़ाती उन झंडियों को देखा। बाहर झंडे में हवा में लहरा रहे थे, चिराग हल्के हल्के जल रहे थे, लोग आज़ादी से गले मिल रहे थे और अंदर शम्मोजान अपनी पुरानी आज़ादी बांट रही थीं। उनकी उस वेदना को बहुत शिद्दत के साथ इस कहानी में उपस्थित किया गया है। बदली बरस गई की कथा नायिका कल्याणी अपनी साध्वी माँ के साथ आश्रम में रहती है, किंतु उसे लगता है कि उसका भविष्य आश्रम में अपनी माँ के साथ रहकर कहीं पर भी नहीं जाएगा और वो पुनः अपने उस घर में लौट आती है जहाँ पर उसकी दादी हैं, चाची हैं, बुआ हैं, क्योंकि वहाँ वो अपने आप को सुरक्षित रखती है। वह भूल जाती है कि यह वही घर था जहाँ से एक दिन उसकी माँ को अपमानित और प्रताड़ित होकर निकाला गया था। मेरी माँ कहाँ में यूनुस खान सांप्रदायिक दंगों में बढ़ चढ़कर भाग लेता है। उसके मन में हिंदू मुस्लिम के बीच में भेदभाव स्पष्ट रूप से दिखाई देता है, किंतु एक छोटी सी बच्ची को खून से लथपथ देखकर उसको अपनी मृत बहन नूरा याद आ जाती है और उसका हृदय परिवर्तन हो जाता है। वह उस बच्ची का ना केवल इलाज कराता है, किंतु यह प्रण भी लेता है कि वह उसे हमेशा अपने पास रखेगा और एक बड़े भाई की तरह उसका ध्यान भी रखेगा, उसका पालन पोषण भी करेगा। बादलों के घेरे के समान Krishna Sobti की एक दिन, दोहरी सांझ, दो राहें दो बाहें, कुछ नहीं कोई नहीं में हमें प्रेम के विभिन्न रूप दिखाई देते हैं। कुछ नहीं कोई नहीं प्रेम में द्वंद्व की शिकार शिवा को हमारे सामने प्रस्तुत करती है। वह अपने प्रेमी आनंद के साथ जाना चाहती है, इसलिए अपने पति रूप को छोड़कर आनंद के साथ दस वर्षों तक अपना जीवन हंसी खुशी बिताती है। किंतु अपने पति को और पति के साथ बिताए हुए जीवन को वो कभी भी भूल नहीं पाती। आनंद उसे बहुत दिनों तक विभिन्न होटलों में घुमाता रहता है, उसे अपने घर नहीं लेकर जाता और अंत में जब वो लेकर जाता भी है तो शिवा को ये पता चलता है कि ना केवल आनंद विवाहित है अपितु उसके बच्चे भी हैं। शिवा चाहे दुखी होती है, किंतु अब उसके पास और कोई रास्ता नहीं होता और वो आनंद के साथ ही किसी तरह समझौता पूर्वक रहने लगती है।
उसे ये भी लगता है कि आनंद के प्रेम के कारण उसने अपने पति को छोड़ा था। आनंद की मृत्यु के बाद उसके जीवन में विवशता, घुटन, अकेलापन और अधिक फैल जाता है। न केवल आनंद की पूर्व पत्नी अपितु बच्चे भी उसकी खुलकर उपेक्षा करने लगते हैं। इतना ही नहीं, बच्चे जिस मकान में वो रहती थी उसको बेच देते हैं और जब कभी भी उससे बात करने का अवसर आता है तो बिना किसी संबोधन के उससे बात करने का प्रयास करते हैं। वह अपने पति रूप को पत्र लिखती है जिसमें वो अपने मनोभावों को व्यक्त करते हुए कहती है, अब आनंद नहीं, मैं ही रह गई हूँ। अब ना कभी भी वे दो आंखें मेरी ये आंखें देखेंगी, अब ना कभी वे बाहें इन बाहों को छुएंगी, ना कभी वह मीठी देह का प्यार बरसाएंगी जिसके लिए तन मन का पानी उतार मैं एक दिन तुम्हारी गृहस्थी लांघ आई थी। उसे बाद में इस बात का अफसोस होता है कि उसने इस प्रकार का आचरण क्यों किया। दो राहें दो बाहें कहानी विवाहेतर संबंधों को हमारे सामने स्पष्ट करती हैं। यहाँ कृष्णा जी ने इस बात को रेखांकित करने का प्रयास किया है कि यदि उचित वातावरण स्त्री को अपने घर में नहीं मिलता तो वो अन्यत्र उस प्रेम को तलाशने लगती है और अपनी सीमा रेखा को लांघने में भी संकोच नहीं करती। वस्तुतः यह कहानी ग्यारह सपनों का देश उपन्यास के एक अध्याय के रूप में प्रकाशित हो चुकी थी। अतः लेखिका इसको बाद में जब कहानी के रूप में प्रकाशित करती हैं तो इसकी कथा में या पात्रों में कोई विशेष परिवर्तन नहीं कर पाती। वृद्धावस्था मनुष्य के जीवन की वह सांझ है जहां वो अपने आप को निरंतर अकेले से और अकेला अनुभव करने लगता है। सभी उसके काम खत्म हो चुके होते हैं, बच्चे विवाहित हो चुके होते हैं और उसे ऐसा लगता है कि वो घर के कोने में फालतू पड़े सामान की तरह है जिसे ज़रूरत पड़ने पर ही कभी-कभार निकालना पड़ता है। यह अकेलापन, घुटन, विवशता उसे अंदर ही अंदर तोड़ देती है। दादी अम्मा और अभी उसी दिन ही तो, इन दो रचनाओं में Krishna Sobti ने वृद्धावस्था में मनुष्य की क्या मानसिकता हो सकती है या वो अपने आप को किस प्रकार से परिवार के लोगों के मध्य रहते हुए भी अकेला या अजनबी अनुभव करता है, इस बात को हमारे साथ साझा किया है।
इन दोनों ही कहानियों में वृद्धाएं अपने संपूर्ण अधिकारों को खो देती हैं और एक प्रकार से रीते हाथ उस परिवार में रहने के लिए विवश हैं। विभाजन की पृष्ठभूमि में रचित Krishna Sobti की कलगी कहानी अपने आप में एक महत्वपूर्ण रचना है। इस कहानी में सरदार जोध सिंह की कलगी पूरे पंजाब की आन बान शान है। इस रचना में जोध सिंह और अंग्रेज़ों के मध्य हुए युद्ध का सजीव चित्रण हमें दिखाई देता है। Krishna Sobti के लेखन के विषय में अशोक वाजपेयी ने एक स्थान पर बहुत ठीक कहा है, Krishna Sobti की दृष्टि महाकाव्यात्मक है और उन्होंने कथा की संरचना में मूलगामी नवाचार किया है। उनके यहाँ उदग्र नागरिकता और जिम्मेदार आधुनिकता है और वे उसे लोक जीवन में अवस्थित करती हैं। मानवीय संबंधों की गहनता और विडंबनाओं का उनका कथा अन्वेषण अप्रतिम है। आप उनकी किसी भी रचना को पढ़ लीजिए, उसमें मानव दूसरे मानव के साथ किस प्रकार का आचरण करता है या व्यक्ति अपने विभिन्न रूपों में किस प्रकार से अपने आप को व्यक्त करता है, इसका बहुत सुंदर अंकन उन्होंने किया है। 1955 में यानी नई कहानी आंदोलन के समय, जो उसका शुरुआती समय था, उस समय बादलों के घेरे की कथा अपने आप में एक बहुचर्चित कथा है। नायिका मन्नो तपेदिक, जिसे यशमा रोग भी कहा जाता है, उससे पीड़ित थी। ये वो दौर था मित्रों जिस समय टीबी को छूत की बीमारी कहा जाता था और इसे एक असाध्य रोग के रूप में प्रचारित और प्रसारित किया जाता था। लोग इससे बहुत अधिक भयभीत रहते थे। वह भोवाली के सैनिटोरियम में अकेले अपनी निकट आती मौत से जूझती रहती है। रवि से उसकी मुलाकात अपनी चाची के घर होती है। मन्नू की चाची रवि की बुआ हैं। दोनों की मित्रता रवि के मन में प्रेम उत्पन्न करती है, किंतु वह स्पष्ट रूप से देख पाता है कि चाची के घर में मन्नू के साथ एक अजनबी की तरह व्यवहार किया जा रहा है। कोई भी उसका आना पसंद नहीं करता।
मन्नो किसी से कुछ नहीं कहती, चुपचाप वापस भुवाली चली आती है। अगले ही दिन रवि बिना अपनी बुआ को बताए मन्नो से मिलने भुवाली आता है, किंतु यहाँ पर भी मन्नो क्योंकि जानती है कि उसे किस प्रकार का रोग है, वो रवि के साथ एक अजनबी की तरह पेश आती है। मन्नो का ये ठंडापन रवि को अंदर ही अंदर कचोट से भर देता है और वह वहाँ से चला जाता है। सारी की सारी कहानी स्मृतियों के माध्यम से आगे बढ़ती है। रवि की उक्ति है, सच ही मैं ठहरा नहीं, उतरता चला गया और हर पग के साथ दूर होता चला गया। उस कॉटेज से, उस कॉटेज में रहने वाली मन्नो से, मन्नो की उन दो आँखों से, पर मन्नो की स्मृति से नहीं। सभी पात्र इस कहानी के एक दूसरे के साथ आत्मीयता का अनुभव करते हैं और शायद यही कारण है कि रवि की बुआ उसके मनोभावों को जानने के बाद भी उसे आगे बढ़ने के लिए मना करती है, क्योंकि वो जानती है कि एक ना एक दिन मन्नो मृत्यु को प्राप्त होगी। दस वर्षों बाद इतिहास अपने आप को पुनः दोहराता है। आज रवि उसी सैनिटोरियम में टीबी के रोग से ग्रसित अकेलेपन में अपना जीवन बिता रहा है। उसे इस बात की स्मृतियाँ आती हैं कि किस प्रकार से जब मन्नो को उसकी संवेदना के स्तर पर सर्वाधिक आवश्यकता थी, वो उसे छोड़कर चला गया था। उसे लगता है कि पत्नी और बच्चों के होने पर भी यदि आज मन्नो होती तो शायद उसे झेल लेती। रवि की पत्नी चाहे उससे प्रेम करती हो, किंतु वो अपने बच्चों को ये निर्देश देती है कि वो पिता से दूर से ही नमस्ते करें, क्योंकि उसे पता है कि उसका पति एक ऐसी बीमारी से ग्रस्त है जो उसके बच्चों को भी लग सकती है। सारी की सारी कहानी में स्मृति के माध्यम से बहुत सुंदर ढंग से लेखिका ने इस बात को बताया है कि किस प्रकार से व्यक्ति अपनी संवेदनाओं को का गला घोट लेता है और जब उसके पास वही वही क्षण उसके जीवन में आते हैं तो वो अकेलापन, घुटन और विवशता को महसूस करने लगता है।
मीरा अपने आप को अपने पति से अलग नहीं करना चाहती, किंतु वो उसके साथ भी नहीं रह पाती है। ये सारी की सारी चीज़ें ऊपर से जितनी सामान्य हमें दिखाई दे रही हैं, अपने आप में जीवन के कटु यथार्थ को अपने में समेटे हुए है और लेखिका उसे पूरी तरह से अंकित करने में सफल रही हैं। सिक्का बदल गया कहानी लेखिका की एक अन्य बहुचर्चित रचना है। देश विभाजन की पृष्ठभूमि में बदलते मानवीय मूल्य और रिश्तों का दस्तावेज प्रस्तुत करने वाली यह कहानी अज्ञेय जी को भी बहुत पसंद आई थी और उन्होंने इस कहानी को बिना किसी काट-छाट या बदलाव के प्रतीक में स्थान दिया था। शहानी और चनाब का आपस में बहुत खूबसूरत रिश्ता होता है। जब से शहानी दुल्हन बनकर आई थी, वो चनाब में ही स्नान करती थी। उसके आसपास का जितना भी जगह थी, हवेली थी, वो सब शहानी की थी। किंतु सांप्रदायिक दंगे होने के कारण शहानी को वो जगह छोड़कर जाने के लिए विवश होना पड़ता है। शेरा जब उससे आकर कहता है कि हमें यहाँ से जाना होगा, तो शहानी कुछ भी नहीं कहती, चुपचाप भीगी आंखों से चीज़ों को देखती रहती है, उन चीज़ों को जिसको छोड़कर उसे अब जाना था। वो संपत्ति जो उसने अपने पूरे जीवन काल में सहेजी थी और इसके साथ ही साथ वो नाते, रिश्ते, आपस में संबंध, इन सबको छोड़कर उसे इस स्थान से जहां उसने पचास वर्ष बिताए थे छोड़कर जाने का दुख उसे होता है। वो भारतीय पंजाब की ओर रवाना होती है। पूरा गांव शहानी के साथ ट्रक तक आता है। उन्हें इस बात का दुख होता है कि वो शहानी को अपने साथ नहीं रख पाए और अंत में वो शहानी से ये अनुरोध करते हैं कि शहानी अपने मन में किसी भी प्रकार का मैल मत रखना। डार से बिछड़ी निकष पत्रिका में प्रकाशित Krishna Sobti की एक ऐसी रचना है जिसमें उन्होंने पाशो नामक एक युवती का वर्णन किया है। कहानी का शीर्षक सुंदर है। पाशो संपूर्ण जीवन में अपनी माँ के कर्मों का प्रायश्चित करती है। उसकी माँ सर्राफों की बेटी है, किंतु अपने ही कस्बे में रहने वाले शेखों के यहाँ प्रेम विवाह कर लेती है। दोनों परिवारों में से किसी को ये बात पसंद नहीं आती और पाशो अपने नाना नानी मामा मामी के साथ रहती है। उसका नाना नानी उसको अपनी माँ से मिलने की अनुमति नहीं देते। एक समय ऐसा आता है जब उसके नाना को इस बात का शक हो जाता है कि वह भी अपनी माँ की तरह एक विजातीय पुरुष के साथ प्रेम कर रही है। पाशो को इस षड्यंत्र की बू आ जाती है और वो भागकर अपनी माँ के पास चली जाती है। उसे लगता है कि शायद माँ की छाँव उसके जीवन को शीतलता प्रदान करेगी। शेखो उसका विवाह एक उम्र में बड़े व्यक्ति से कर देते हैं जो उसे पुत्रवती कर इस संसार से विदा हो जाता है। दुनिया उसके रखवाली बनकर खड़ी हो जाती है। पाशो का जीवन घुटन से घिरने लगता है और वो चाहती है कि उसे मौत आ जाए। ऐसे में उसका भाई पुनः उसको आकर उस डार से जोड़ देता है जिससे वो बिछड़ चुकी थी। कहानी अपने आप में मार्मिक है। कृष्णा जी ने इस कहानी में अरबी फारसी शब्दों का बहुलता से प्रयोग किया है। उर्दू इसलिए उन्होंने इसमें ज़्यादा उनका शब्दों का प्रयोग किया क्योंकि मुस्लिम पात्र इसमें अधिक हैं। सामान्य पाठक या Hindi पाठकों के लिए यद्यपि ये शब्द किंचित क्लिष्टता लिए हुए हैं, किंतु फिर भी पात्रानुकूल, प्रसंगानुकूल होने के कारण ये पाठकों पर अपना उचित प्रभाव दिखाते हैं। मित्रों, अपने अगले वक्तव्य में हम Krishna Sobti की अन्य रचनाओं पर विस्तृत जानकारी लेने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।
नमस्कार मित्रों, हम चर्चा कर रहे हैं Krishna Sobti के रचना संस्कार के बारे में। Krishna Sobti ने बहुल कथा साहित्य लिखा है। उनकी रचना यारों का के यार तीन पहाड़ वस्तुतः दो अलग-अलग रचनाएं हैं। यारों के यार दिल्ली के सरकारी दफ्तरों में किस प्रकार से भ्रष्टाचार फैला हुआ है, लोग एक दूसरे के ऊपर व्यर्थ का दोषारोपण करते हैं और अपने अपने कृत्यों को किसी न किसी तर्क कुतर्क के माध्यम से सही साबित करने का प्रयास करते हैं, इस ओर हमारा ध्यान आकर्षित करती है। क्लर्कों की मानसिकता कितनी भ्रष्ट है और समाज में मानवीय संवेदनाएं किस प्रकार से लुप्त होती जाती हैं, यदि देखना हो तो Krishna Sobti का यारों का यार पढ़ना आवश्यक हो जाता है। इस रचना में एक पिता अपने बेटे की मृत्यु पर भी अवकाश लेने की जहमत नहीं उठाता, क्योंकि उसे लगता है कि उसका दफ्तर जाना बेटे की मृत्यु से ज़्यादा ज़रूरी और महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही दफ्तर के सभी लोग भ्रष्टाचार में लिप्त हैं और ऊपर की कमाई किस प्रकार से ज़्यादा से ज़्यादा हो, इसी बात की तिगड़म लगाते रहते हैं। आपस में वे सभी एक ऐसी भाषा का उपयोग करते हैं जो साधारणतः समाज में सभ्य लोगों के बीच नहीं बोली जानी चाहिए। ईमानदारी, नैतिकता, लोगों की मदद करना जैसे अब स्वप्न की बातें हो गई हैं या हम किस्से कहानियों में इनके बारे में पढ़ते हैं।
इस उपन्यास में सूरी नामक पात्र भ्रष्ट क्लर्कों, प्रशासनों, नेताओं की जितनी भी कारगुजारियां हैं उनका पर्दाफाश करता है। उसका मानना है कि यदि किसी व्यक्ति को अफसर का पद प्राप्त करना है तो उसे अपने बच्चों को एक उच्च शिक्षा दिलानी ज़रूरी है, अन्यथा उसके बच्चे भी उन्हीं की तरह क्लर्क के पद से ही रिटायर होंगे। वह अपने सहकर्मियों को समझाते हुए कहता है, यार लानत है तो हम सब पर है जो क्लर्क की कुर्सी पर ही पेंशन पा जाएंगे। इस उम्र में हमारा तुम्हारा छुटकारा तो होने से रहा। हाँ, अपने अपने लड़कों को अच्छे स्कूल कॉलेजों में पढ़ाओ सालों, नहीं तो इन्हीं अफसरों के लौंडे तुम्हारे बच्चों के गलों को में नाखून देंगे और किस्मत के मारे वे भी इन्हीं कुर्सियों पर बूढ़े हो जाएंगे। सरकारी तंत्र इस प्रकार का है कि पदोन्नति उसी व्यक्ति को मिलती है जो अफसरों के तलवे चाटता है, उनकी जी हजूरी करता है। यहाँ पर योग्यता, प्रतिभा का कोई अर्थ नहीं होता। सूरी और माथुर इस बात को भी मानते हैं कि दफ्तर और दुनिया, इन दोनों में बहुत अधिक साम्य है। जिस प्रकार से दुनिया में हम उन्हीं व्यक्तियों के साथ संबंध बनाना पसंद करते हैं जिनसे हमारा कहीं ना कहीं कोई ना कोई फ़ायदा हो, उसी तरह से दफ्तर में भी हम केवल उन्हीं लोगों का सामीप्य चाहते हैं जो हमारी या तो प्रगति में हमारा साथ दें या जो कुछ भी हम कर रहे हैं उसको आंख बंद करके स्वीकार करते चले जाएं। स्वार्थ, धोखाधड़ी को आज की दुनिया बुरा नहीं मानती। वो मानती है कि यदि इस जीवन को सुचारू रूप से जीना है, अपनी इच्छाओं को पूरा करना है, तो हमें थोड़ी सी धोखाधड़ी, थोड़ा सा स्वार्थ, थोड़ा सा कपट हम अपने अंदर लेकर आना होगा। देश की व्यवस्था पर भी ये उपन्यास थोड़े बहुत छींटे डालता है और व्यंग के माध्यम से इस बात को बताने की कोशिश करता है कि समाज में हर व्यक्ति अपने आप को पाक साफ घोषित करता है। वो ये भूल जाता है कि जिस व्यक्ति पर वो उंगली उठा रहा है, बाकी की चार उंगलियां उसकी तरफ भी इशारा करती हैं। दूसरों को अपमानित करना, बेइज्जत करना, उनके अच्छे कामों में भी कहीं ना कहीं से त्रुटियां निकालना हम सब अपना परम धर्म मानते हैं। सूरी इन सभी लोगों को एक तरह से उनके जो मुंह के ऊपर नकाब रखा हुआ है उसको अपने नाखूनों से अलग करता हुआ हमें दिखाई देता है। तीन पहाड़ रचना दार्जिलिंग, तिस्ता और मणिहारी घाट के प्राकृतिक वातावरण को हमारे सामने उपस्थित करती है। कथानायक तपन अपनी पुरानी स्मृतियों के वशीभूत होकर दोबारा से उस स्थान पर आता है जहां कहीं उसने अपनी प्रेमिका के साथ कुछ पल प्रेम पूर्वक बिताए थे। कहानी में श्री, जया और तपन के त्रिकोण की कथा दिखाई देती है। श्री जया से प्रेम करता है और अपनी माँ की अनुमति लेकर उससे विवाह भी करना चाहता है, किंतु परिस्थितियों के कारण वो रॉस की बेटी एडिना से विवाह कर लेता है। प्रेम में असफल प्रेमिका जया दार्जिलिंग में जब तपन से मिलती है तो उसके प्रति आकर्षित हो जाती है, किंतु वहीं पर श्री और जया को देख पता नहीं उसके मन में क्या आता है कि वो अपने आप को विवश समझने लगती है। श्री जो खुद जया को मझधार में छोड़कर एडमिन के साथ विवाह कर लेता है, वह तपन और जया की आपस में आती हुई नज़दीकियों को सहन नहीं कर पाता। जया को तपन की ओर आकर्षित देख वह कुंठाग्रस्त हो जाता है। एडना और श्री की उपस्थिति जया को विचलित करती है और वो अपना मानसिक संतुलन खो बैठती है और चुपचाप तिस्ता नदी में समाहित हो जाती है। आशा से निराशा, निराशा से हताशा तक के इस लंबे सफ़र को जया झेलती है, किंतु पाठकों को ये समझ नहीं आता कि अपनी इस विवशता से मुक्ति के लिए वो मृत्यु का वरण क्यों करती है। क्या इसके अतिरिक्त और कोई समाधान उसको नज़र नहीं आता? क्या और किसी, क्या वो तपन के साथ विवाह करके और अपने जीवन को सफल नहीं बना सकती थी? ये सब विचार, ये सब प्रश्न अनसुलझे, अनुत्तरित हमारे सामने आते हैं। ए लड़की कहानी मानवीय संबंधों के टूटते, बिगड़ते, जूझते मनुष्य को हमारे सामने लेकर आती है।
ये कहानी इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि मानवीय संबंध और जीवन, इन दोनों ही कोणों के, इन दोनों ही छोरों के ये विभिन्न रूप, विभिन्न अर्थ हमारे सामने अंकित करती है। यह कहानी अपने पुस्तकाकार रूप में आने से पूर्व वर्तमान साहित्य के कहानी महाविशेषांक अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में प्रकाशित हो चुकी थी। कहानी की सृजनशीलता के बारे में लेखिका की उक्ति है, जब मेरी माँ अपने अंतिम समय अस्पताल में पड़ी थी, कहा करती थी, यह प्रकाश जलता रहेगा। वास्तव में ए लड़की लिखते समय यह बात मेरे मन में थी। ए लड़की किसी भी माँ की संवेदना हो सकती है। उसने मेहनत से जीवन जिया है, परिवार बनाया है, कुछ पाया है, कुछ खोया है। स्त्रीत्व के विधान में जीवन से विदा होते अपने समय को चितेरा है। ए लड़की कहानी एक वृद्धा माँ और उसकी अविवाहित पुत्री की कहानी है। एक ये कहानी एक समूची पीढ़ी का प्रतिनिधित्व करती हुई माँ किस प्रकार से अपने जीवनानुभवों को और जो कुछ भी उसने इस जीवन से संचित किया है उसको किस प्रकार से अपनी बेटी को स्थानांतरित करती है, इस बात को पाठकों के सामने लेकर आती है। ये बेटी ना केवल विवाह संस्था को अस्वीकार कर देती है, अपने आप में ही मस्त रहती है, पढ़ने पढ़ाने की अपनी दुनिया में खोई रहती है। इसके विपरीत वृद्धा माँ जीवन को उसकी अंतिम बूंद तक जीने की जिजीविषा अपने अंदर समेटे हुए है। वह जानती है कि कूल्हे की हड्डी टूट जाने के कारण वो बिस्तर तक सीमित हो गई है और दरवाजे के भीतर से धीरे-धीरे ही सही मौत उसकी ओर बढ़ती आ रही है, किंतु ऐसे समय में भी वो जीवन को जब तक है तब तक पूरी शिद्दत के साथ जीना चाहती है। उसका मानना है जीना और जीवन छलना नहीं है, इस दुनिया से चले जाना छलना है। यह दुनिया बहुत सुहानी है, हवाएं, धूप, घटा, बारिश, उजाला, अंधेरा, इस लोक की तो लीला ही अद्भुत है। देह तो एक वसन है, पहना तो इस ओर चले आए, उतार दिया तो परलोक, दूसरों का लोक। वो अपनी बेटी को भी यही बात समझाने का प्रयास करती है।
उसकी बेटी विवाहित नहीं है, किंतु फिर भी माँ उसको पति पत्नी संबंध, बच्चे की इस दुनिया में आने की पूरी जो उसका जन्म प्रक्रिया है उसके विषय में, परिवार के विषय में, उस परिवार में स्त्री की अपनी क्या भूमिका हो सकती है उसके बारे में, और किस प्रकार से एक स्त्री को आत्मनिर्भर होना चाहिए, इस इन विभिन्न प्रसंगों को उसके साथ साझा करती है और अपने अनुभवों से उसको लाभान्वित करने का प्रयास करती है। लेखिका वृद्धा के माध्यम से स्त्री जीवन के विभिन्न पक्षों को, विभिन्न रूपों को हमारे सामने उद्घाटित करती चलती है। उसके अनुसार स्त्री का आर्थिक रूप से स्वतंत्र होना निहायत ज़रूरी है, क्योंकि परिवार में पुरुष की सत्ता इसीलिए स्थापित हो पाती है क्योंकि वह आर्थिक रूप से स्वतंत्र है। यदि महिला अपने आप को इतना सबल कर ले कि वो धनार्जन कर सके, तो ना केवल परिवार में वो अपना योगदान दे सकती है, अपितु वो अपनी इच्छाओं को भी पूरा कर सकती है। उसे जब वो आर्थिक रूप से स्वतंत्र होगी, निर्भर होगी अपने ऊपर, तब वो गलत को गलत कहने का साहस भी रख पाएगी। वृद्धा अपनी बेटी से खिड़की के मोटे पर्दे को बदलने के लिए भी जोर देती है। यहाँ पर्दे उन रीति रिवाजों, परंपराओं के प्रतीक हैं जिन्हें नारी ने जानबूझकर कसकर बंद कर रखा है। एक हवा का छोटा सा झोंका भी वो उन पर्दों के पीछे से अपने कमरे में आने नहीं देती। लेखिका का मानना है कि जब तक स्त्री उन खिड़कियों को नहीं खोलेगी, उनसे उन हवाओं को अंदर नहीं आने देगी, तब तक उसके जीवन में कहीं पर भी परिवर्तन नहीं दिखाई दे सकता। थोड़ी सी ही सही हवा उसको भी चाहिए, उसको भी जीने के लिए सांस चाहिए। यहाँ कहीं पर भी लेखिका ने ये नहीं कहा कि नारी अपने कर्तव्यों से विमुख हो जाए। उन्होंने कहा है कि नारी का जीवन तभी सार्थक है जब वो अपने दायित्वों का समुचित रूप से निर्वाह करे, किंतु इसके साथ-साथ वो अपनी इच्छाओं का भी गला ना घोटे। माँ खुद भी अपनी धारणाओं के अनुसार आचरण करती हैं। इच्छा होने पर वह बेटी के साथ सिगरेट भी पीती हैं और अपनी नर्स सूसन से भी ये बात कहने में हिचकिचाती नहीं कि शादी के बाद किसी के हाथ का झुंझुना नहीं बनना, अपनी ताकत बननी है।
नारी को पुरुष की अर्धांगिनी माना जाता है, किंतु उसको अनुगामिनी बनने की आवश्यकता नहीं है। सहगामी बनना ही दोनों के लिए, दोनों की प्रगति के लिए आवश्यक है। माँ स्त्री के जीवन में विवाह की उपयोगिता के विषय में भी अपने विचार स्पष्ट रूप से अपनी पुत्री को समझाती हैं। उनका मानना है कि नारी के जीवन में एक प्रकार का लचीलापन होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यही लचीलापन उसे सार्थकता देता है, उसे एक पहचान देता है। पति का एक प्यार भरा स्पर्श उसे अपने जीवन में आई हुई बहुत सारी कठिनाइयों से मुक्त कर देता है। उसे ऐसा लगता है कि कोई एक कंधा है जिस पर सिर रखकर वो रो सकती है, अपने मन की बात कह सकती है। अकेले जीवन जीना वृद्धा माँ की दृष्टि में कोई बड़ा काम नहीं है, कोई उपलब्धि नहीं है। उपलब्धि तो इस बात में है कि जीवन को किसी के साथ मिलकर जिया जाए, जीवन में आने वाले सुख दुख को बांटकर हंसकर झेला जाए। माँ अपनी बेटी से कहती है, लड़की अपनी इकहरी यात्रा में क्या प्रमाणित करोगी? कुछ भी नहीं। संग संग जीने में कुछ रह जाता है, कुछ बह जाता है। अकेले में ना कुछ रहता है, ना कुछ बहता है। और इस प्रकार से लेखिका यहाँ स्पष्ट करती हैं कि चाहे पुरुष हो या स्त्री, अकेले जीवन जीना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। दोनों को एक दूसरे की साथ की ज़रूरत है और ये साथ तभी हो सकता है जब दोनों एक दूसरे का आदर करें, एक दूसरे के कामों को सराहें और एक दूसरे की कमियों को दूर करने की कोशिश करें। आज भी मित्रों, समाज में बेटी के जन्म पर बहुत अधिक उत्साह नहीं मनाया जाता। ऐसा माना जाता है कि बेटी के जन्म के बाद उसके दहेज की चिंता, उसके भविष्य की चिंता अभिभावकों को इतनी हो जाती है कि वो या तो उसको जन्म लेने से पूर्व ही मार डालने का दुस्साहस करते हैं या जन्म लेने के बाद उसके साथ एक इस प्रकार का व्यवहार किया जाता है जैसे वो उनके परिवार का अंग ही ना हो। पैदा होते ही बेटी की भविष्य की चिंता करने वाले अभिभावकों को इस कहानी में स्पष्ट रूप से लेखिका ने ये बताने की कोशिश की है कि माँ अपनी पुत्री को जन्म देने के उपरांत हमेशा के लिए सदा जीवा हो जाती है।
अपने में, अपने से अपनी पुत्री को देखती है, पुत्री से उसकी पुत्री को देखती है और उसकी पुत्री से उसकी पुत्री को देखती है और यह क्रम अनवरत रूप से चलता चला जाता है। सृष्टि का निर्माण भी स्त्री के माध्यम से ही होता है, इसलिए उसको हीन दृष्टि से या कमतर नहीं समझना चाहिए। वृद्धा माँ अपने अधिकारों के लिए भी पूरी तरह से सजग है। वो जानती है कि उसकी मृत्यु एक ना एक दिन ज़रूर आएगी और इसलिए वो अपनी संपत्ति की वसीयत रख करना चाहती हैं। वो अपनी बेटी को बुलाकर अपनी वसीयत के बारे में बताती हैं और उसे बताती हैं कि वो वसीयत में किस प्रकार से उसके और उसके अन्य भाई बहनों के बीच संपत्ति का बंटवारा करना चाहती हैं। ये कहानी जीवन की कहानी है। ये हमें ये बताने की कोशिश करती है कि जीवन में सुख दुख सबके आते हैं, किंतु उन सुख दुखों को झेलते हुए, सुखों के से प्रेरणा लेते हुए, दुखों से संघर्ष करते हुए व्यक्ति अपने जीवन को सफल बना सकता है। यहाँ लड़की अपने जीवन में माँ की मृत्यु के लिए जगह बनाती है और माँ अपनी मृत्यु में लड़की के लिए जीवन खोज रही है। मध्यवर्गीय परिवारों में सामान्यतः नारी अपने अहंकार को केवल दिखावे के रूप में दिखाती है, उसके अंदर अहंकार होता नहीं है। वो निरंतर परिस्थितियों के साथ समझौते करते चली जाती है और एक प्रकार से किसी ना किसी तरह अपने परिवार को एक बनाने की कोशिश करती है। उसका ये अहंकार एक तरह से अगर हम देखें तो उसके अंदर की घुटन को, उसके अंदर की विवशता को, दुख को ही व्यक्त करने वाला होता है। दो स्त्रियों के आपस में वार्तालाप और एक बूढ़ी अम्मा के एकालाप से इस कहानी का विकास होता है। शिल्प की दृष्टि से अगर हम देखें तो ये कहानी अपने समय की सर्वाधिक चर्चित और विवादित रचना रही है। वृद्धा अम्मा को उसके विगत जीवन की स्मृतियाँ लगातार झकझोरती रहती हैं। उसका अपना घर परिवार, उसके विवाह की स्मृतियाँ, पहली बार माँ बनने का जो एक प्रसन्नता होती है उसकी स्मृतियाँ, अपने अकेली रहने वाली बेटी के भविष्य की चिंता, ये सभी घटनाएँ आपस में एक मोती की तरह पिरोई हुई हमें दिखाई देती हैं। जिस प्रकार से मोती का एक दाना यदि बिखर जाए तो पूरी की पूरी माला ही नष्ट हो जाती है, उसी तरह से इस वृद्धा का जीवन एक समूचे रूप में हमारे सामने तभी उपस्थित होता है जब हम इन घटनाओं का विश्लेषण विवेचन करते हैं। विवेच्य कहानी की भाषा सहज, सरल और जीवंत है। इतना होने पर भी हम ये नहीं कह सकते कि इस कहानी की भाषा सर्वथा दोषयुक्त है। एक माँ का अपनी बेटी को बार-बार ए लड़की कहकर पुकारना निश्चित ही पाठकों को अजीब लगता है। उन्हें समझ में नहीं आता कि माँ अपनी बिटिया को इस तरह से क्यों संबोधित कर रही है। इसी प्रकार मातृत्व के संबंध में बच्चे बनाते हुए का उपयोग करना कहाँ तक एक आदर्श की स्थापना करता है, ये लेखिका ने स्पष्ट नहीं किया है। मित्रों, लेखिका की रचना सूरजमुखी अंधेरे के 1972 की रचना है। 127 पृष्ठों का यह उपन्यास अपने कथ्य और शिल्प दोनों ही दृष्टि से महत्वपूर्ण है। बचपन में यौन हिंसा से ग्रस्त जो रति नामक नायिका है, वो इतनी अधिक भयभीत हो जाती है कि वो जीवन पर्यंत उस भय से अपने आप को मुक्त नहीं कर पाती। एक असुरक्षा की भावना उसके अंदर जन्म ले लेती है। वह अपने प्रेमी असद की अचानक मृत्यु के बाद विवाहित दिवाकर के साथ संबंध स्थापित कर लेती है और उसी में अपने खोए हुए प्रेम को पाने की तलाश करने लगती है। पर अंततः उसे ये ज्ञात होता है कि दिवाकर उसे वह समाज में प्रतिष्ठा नहीं दिला सकता जिसकी वो अधिकारिणी है, और उसका अकेलापन और अधिक उसको घेरने लगता है। स्त्री पुरुष के प्रेम संबंध का इतना विस्तृत और सजीव अंकन कदाचित इससे पहले किसी भी महिला लेखिका के द्वारा नहीं उकेरा गया था। 1972-73 के आसपास लिखा गया उपन्यास दिलो दानिश 200 पृष्ठों और 20 अध्यायों में विभक्त है। इस उपन्यास में भारत में मुस्लिम शासन के समय दिल्ली में जो मिली-जुली संस्कृति हमें दिखाई देती है, उसका आईना अपने पाठकों के सामने आता है।
इस हिंदू मुस्लिम संस्कृति के प्रतीक कथानायक वकील कृष्ण नारायण हैं। उनके घर के दाईं तरफ फराशत खाना है और बाईं तरफ हवेली। महक बानो और कुटुंब प्यारी क्रमशः फराशत खाने और हवेली में रहने वालियों का प्रतिनिधित्व करती हैं। वकील कृष्ण नारायण अपनी पत्नी और परिवार के कारण हिंदू रीति रिवाजों से युक्त हैं और वहीं पर रहीसी के कारण और अपनी प्रेमिका के कारण जो मुस्लिम है उससे सामंती जो संस्कृति है उसको भी अपने अंदर उन्होंने समेटा हुआ है। महक बानो को उन्होंने एक घर दिया है और उससे उनके दो बच्चे मासूमा और बदरू हैं। इन दोनों ही बच्चों का हवेली में प्रवेश वर्जित है। ये दोनों केवल अपने भाई के जन्मदिन पर ही एक बार हवेली आते हैं। फराशत खाने की महिलाएं अमीर ज़ादों के को अपने प्रेम में फंसाकर पर पीड़न का आनंद अनुभव करती हैं, किंतु उन्हें कभी भी समाज में वो प्रतिष्ठा या वो स्थान प्राप्त नहीं हो पाता जो हवेली में रहने वालियों को मिलता है। अपनी मृत्यु से पूर्व कृष्ण नारायण अपनी वसीयत में भी अपनी बिहाता पत्नी और बच्चों को अपनी संपत्ति का अधिकांश भाग देते हैं और महक बानो और उसके बच्चों को कुछ रकम देकर अपने कर्तव्य की इतिश्री समझ लेते हैं। कथा के अंत तक आते आते नायिका समझने लगती है कि उसकी स्थिति क्या है। मित्रों, यहाँ पर हम देखते हैं कि विवाहित संतान और उसकी स्वीकृति का प्रश्न केवल आज के ही समाज का प्रश्न नहीं है। ये Krishna Sobti ने उस समय भी लिखा था। धीरे-धीरे महक दूसरा वकील करती है और अपनी संपत्ति पर अपना अधिकार घोषित करती है। अपनी पुत्री का विवाह वो धूमधाम से करती है। मित्रों, अपनी आ, अगली बार हम लोग इनके अन्य उपन्यासों के बारे में, जिसमें मित्रों मरजानी, जिंदगी नामा विशेष रूप से चर्चित है, उनके बारे में बात करेंगे। धन्यवाद।
और हम धन्यवाद देना चाहेंगे Dr. Ruchira Dhingra को, आपके माध्यम से आज हमें Krishna Sobti जी पर विशेष रूप से जानकारी प्राप्त करने का मौका मिला। और मित्रों, हम यही चाहेंगे कि आज के इस व्याख्यान के माध्यम से आप अपने ज्ञान में वृद्धि तो कर ही पाए हैं, और आप अगर प्रश्न भी पूछना चाहते हैं तो आपके प्रश्नों का हम स्वागत करते हैं। आप हमसे संपर्क कर सकते हैं हमारी ईमेल आईडी के ज़रिए। हमारी ईमेल आईडी है info dot C C at the rate N I C dot in. आपकी कोई भी प्रतिक्रियाएँ हों, सुझाव हों, वो भी आप इस आईडी के ज़रिए हम तक पहुंचा सकते हैं। आपके प्रश्नों के उत्तर देने की हम कोशिश करेंगे जब अगली बार Dr. Ruchira Dhingra हमारे स्टूडियो पहुंचेंगी। तो ये जो सिलसिला है लेक्चर्स देखने का और प्रतिक्रियाएं साझा करने का, ये चलता रहना चाहिए। जल्द आप सभी के लिए इस लेक्चर को यूट्यूब पर अपलोड किया जाएगा। उसके उपरांत अपनी जिज्ञासाएं ज़रूर हमारे साथ साझा करें। आप सभी से पुनः मुलाकात होगी और एक बार फिर से हम Dr. Ruchira Dhingra का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे। धन्यवाद।
धन्यवाद मित्रों।